नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं श्रावण मास में ऐसे करें शिव की पूजा, हमेशा शिव कृपा आप पर बनी रहेगी। शास्त्रोक्त व पौराणिक कथाओं के अनुसार श्रावण माह में ही समुद्र मंथन किया गया था। मंथन के दौरान समुद्र से निकले विष को भगवान शिव ने अपने कंठ में समाहित कर संपूर्ण सृष्टि की रक्षा की थी। किंतु अग्नि के समान दग्ध विष के पान उपरांत महादेव शिव का कंठ नीलवर्ण हो गया। विष की उष्णता को शांत कर भगवान भोलेनाथ को शीतलता प्रदान करने के लिए समस्त देवी देवताओं ने उन्हें जल अर्पण किया। इस कारण भगवान शिव की मूर्ति व शिवलिंग पर सावन के महीने में जल चढ़ाने का अपना ही एक अलग महत्व है। इस मास में शिव उपासना से उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है। शिव पुराण में कहा गया है कि भगवान शिव ही स्वयं जल है। संजीवनम समस्तस्य जगत सलिलात्मकम भव इच्युते रूपम भवस्य परमात्मन है। अर्थात जो जल समस्त जगत के प्राणियों में जीवन का संचार करता है, वह जल स्वयं उस परमात्मा शिव का रूप है। इसलिए जल का अपव्यय नहीं, वरन उसका महत्व समझकर उसकी पूजा करनी चाहिए। पार्थिव पूजन का लाभ व माध्यम। शिवोपासना में पार्थिव पूजा का भी विशेष महत्व होने के साथ साथ शिव के मानस पूजा का भी महत्व है। प्यारे दोस्तों, इस साल सोमवार जो सावन मास में पड़ रहे हैं वो पांच सोमवार हैं। इसके लिए आपको प्रथम सोमवार को कच्चे चावल एक मुट्ठी, दूसरे सोमवार को सफेद तिल एक मुट्ठी, तीसरे सोमवार को खड़े मूंग एक मुट्ठी, चौथे सोमवार को जौ एक मुट्ठी और पांचवें सोमवार को सतुआ चढ़ाना है। आखिरी सोमवार को दो मुट्ठी सतुआ आप अवश्य चढ़ाएं, इससे आपको काफी फायदा होगा। श्रावण माह में एक बिलपत्र से शिवार्चन करने से तीन जन्मों के पापों का नाश होता है। एक अखंड बिलपत्र अर्पण करने से कोटि बिलपत्र चढ़ाने का फल प्राप्त होता है। शिव पूजा में शिवलिंग पर रुद्राक्ष अर्पित करने का भी विशेष फल व महत्व है, क्योंकि रुद्राक्ष शिवनयन जल से प्रकट हुआ, इसी कारण शिव को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के लिए महादेव को कच्चा दूध, सफेद फल, भस्म तथा भांग धतूरा, श्वेत वस्त्र अधिक प्रिय है। लिंग पूजन क्यों करते हैं? देह से कर्म, कर्म से देह, ये ही बंधन है। शिव भक्ति इस बंधन से मुक्ति का साधन है। जीव आत्मा तीन शरीरों से जकड़ी है। स्थूल शरीर कर्म हेतु, सूक्ष्म शरीर भोग हेतु, कारण शरीर आत्मा के उपभोग हेतु। लिंग पूजन समस्त बंधन से मुक्ति में परम सहायक है तथा स्वयंभू लिंग की अपनी महिमा है और शास्त्रों में पार्थिव पूजन परम सिद्धि प्रद बताया गया है।
श्रावण मास में दिन अनुसार shiv पूजा का फल। रविवार को पूजा करने से पापनाशक फल प्राप्त होता है। सोमवार को धन लाभ की प्राप्ति होती है। मंगलवार को स्वस्थ लाभ प्राप्त होता है, रोग निवारण होता है। बुधवार को पुत्र प्राप्ति के योग बनते हैं। गुरुवार को आयु कारक होता है। शुक्रवार को इंद्रिय सुख प्राप्त होता है। शनिवार को सर्व सुखकारी माना गया है। श्रावण मास में shiv पूजा हेतु शास्त्रोक्त उत्तम स्थान तुलसी, पीपल व वट वृक्ष के समीप, नदी, सरोवर का तट, पर्वत की चोटी, सागर तीर, मंदिर, आश्रम, तीर्थ अथवा धार्मिक स्थल, पावन धाम, गुरु की शरण में आप पूजा करते हैं तो आपको अत्यधिक फल की प्राप्ति होती है। shiv पूजा व पुष्प, बिल्वपत्र जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति प्राप्त होती है। चाहे पूर्व जन्म के पाप भी हो तो वो भी नष्ट हो जाते हैं। कमल मुक्ति धन शांति प्रदायक, कुशा मुक्ति प्रदायक, दुर्वा आयु प्रदायक, धतूरा पुत्र सुख प्रदायक, आक प्रताप वृद्धि, कनेर रोग निवारक, संघार पुष्प संपदा वृद्धक, समीपत्र पापनाशक। शिव अभिषेक व पूजा में प्रयुक्त द्रव्य विशेष के फल। मधु सिद्धिप्रद, दुग्ध से समृद्धिदायक, कुशा जल रोगनाशक, ईख रस मंगलकारक, गंगा जल सर्व सिद्धिदायक, ऋतुफल के रस धन लाभ।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।